नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी चेनल में दोस्तों जस्त दून 2021 सूरी गरन लग रहा है ऐसे में भारत में कितने बज़े से होगा सुतक काल कब होंगे और कौन से ऐसे उपाय है जिनको करने से सिसू पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा गर्वती महिलाएं जरूर करें ये छोटा सा काम दोस्तों साल 2021 का पहला सूरी गरन 10 जून बुद्दुवार को लगेगा जो भारत में भे अवस्य दिखाई देंगे ऐसे में सूरी गरन के दूरान लोगों को सबसे ज야दा चिंता तब होती है जब आपके घर में कोई गरवती महिलाएं हो चंद्र गरन और सूरी गरन के नगरात मुकुर्जा का सबसे जादा असर बुजरुम पर बच्व पर और गर्वत्ती महिलाओं पर पड़ती हैं ऐसे में गर्वत्ती महिलाओं का सरेर इस समय इतना कमजोर हो जाता है कि इस सूरीगरण के दोरान उन्हें कई प्रकार की सावधानियां बरतनी होती हैं जिनसे के उनका वे और उनका बच्चा भी सुरक् बताएंगे और कौन से ऐसे मंत्र हैं कौन सी ऐसी क्रिया हैं जिनको करने से बच्चों को कोई भी नुक्सान नहीं होगा इस विसे में भी आपको बताएंगे तो दोस्तों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखिएगा उससे पहले इस सहर का जानना है कि आपके सहर में साल का पहला सूरी ग्रहन कितने बज़े से लगेगा तो आप अपने सहर का नाम कमेंट वॉक्स में जरूर कमेंट करें आपको जरूर बताएंगे दोस्तों गर्वत्ती महिलाओं को गरन सहसुर होने से पहले है असनान कर लेना चाहिए और गरहन में अगर आपके घर में मंदर हैं तो मंदिरों के कपाठ को बंद कर देना चाहिए ताकि भगवान पर इसका गरन का कोई भी असर ना हो वहें ग्रहन के खत्म होने के बाद असनान करना बेहद जरूरी होता है तोगे ग्रहन के दोरान पढ़ने वाले नगरात्म कुर्जा गरवत्ती महलाओं और होने वाले सिसुपर बुरा असर डालती है अगर कोई महला ग्रहन असनान होने से पहले है असनान न कर सके तुसे अपने घर में गंगे जल को चिड़काव करना चाहिए दोस्तों इस ग्रहन का सुत्तकाल बारे घंटे पहले है लग जाएगा यह ग्रहन कई देशों में देखा जा सकता है जैसे यह भारत सहेथ अंटा लटी का हिंद महासागर प्रसांत महासागर अमेरिका दक्षी निरोब और हिंद महासागर के कई शेत्रों में दिखाई देगा यह आंसिक चंद्रगरण हो यह सुरिगरण होगा जो के जैट मास की किरिसन पक्ष के अमवस्यातिति को लगेगा ऐसे में 10 जून 2021 को लगने बाला सुरिगरण भारते समय के अनुसार इस दिन दोपर 11 बच कर 42 मिनट से शुरू होगा और इस सुरिगरण के समापते साम के 6 बच कर 41 मिनट पर होगे दोस्तों यह सुरिगरण मुक्की रूप से रूस, मंगोलिया, यूरोप, गिरिनलेंड, कनाडा और उतरी भाग और चीन के पक्षी मिभाग में दिखाई देगा जबके यह भारत में वे आंसी ग्रूप से दिखाई देने वाला है ऐसे में इस गरण के दोरान गरवती महिलाओं के साथ-साथ कई मनुस्यों को वे सावधाने बरतने के जुरूत होंगे यह बहुत ज़्यादा भयानक और काफी ज़्यादा प्रभाव साली रहेगा क्योंगे यह काफी ज़्यादा लंबा रहने वाला है दोस्तों ऐसे में आईए जानते हैं गरवती महिलाओं को कौन से सावधाने बरतने चाहिए जी हां हिंदु धर्म में पुरानी कत् ोंप के अनुसार गर्वत्ती महिलाओं को सुरी ग्रण के दोरान घर के अंदर हे चार दीवारी में रहना चाहिए क्योंके ऐसा माना जाता है कि इस दोरान घर से बाहर निकलना हानी का रहखोगा हाला के आप गरहन खत्म होने के बाद बाहर निकल सकते हैं सुरी गरहन के दोरान गरवत्ती महिलाओं को चाको पिन और सुई जैसे नुकीलू चीजों सबे दूरी बनाये रखने की जुरूत होंगे क्योंगे हिंदू पोरानी कताओं के नुसार यह माना जाता है कि सबदी के दुरान सिसु में विकृति का कारण मनती हैं और चाको सुई बलेड कैची त्यादी का उप्योग काटने वाली वस्तु का उप्योग नहीं करना चाहिए इनसे आजने में बच्चों के अंगों पर बूरा असर पड़ सकता है सुई धागा का उप्योग बे इस समय के दुरान निसेद होता है गरण की अबदी के दुरान भगवान का नाम लेने के अलावा और कुछ बे नहीं करना चाहिए गरवत्ती महिलाओं को गरण को खुली आंकों से कभी भी नहीं देखना चाहिए क्योंकि यहानी कारक हो सकता है सुरी गरण को कभी भी खुली आंकों से नहीं देखना चाहिए क्योंकि यांकों की रौसली को खराब कर सकता है सूरी गरण के दुरान गरबती महिलाओं को सोने के सलावे नहीं दी जाती हैं खाना खाने के सलावे नहीं दी जाती हैं नहें आप अनकर सकते हैं मलमुत्र को त्याग करने के सलावे नहीं दी जाती हैं गरबती मेलाओं को अपने बच्चों को सुरक्षी दखने के लिए महामिरतुंजे मंत्र, संतान, गोपाल मंत्र और सुरी मंत्रिया, विस्न मंत्र का जाप करना चाहिए गरबती में गरबती में गरबती में गरबती में जिनको करने से आपके जीवन में कई परकार के एफेक्ट हो सकते हैं इसलिए आप सुरी गरण के दुरान इन सबी कार्यों को करने से बचने का फ्रियास आप अवस्य करें आप महामरतुंजे मंत्र का जाप करें, ओम नमश्वाई मंत्रों का जाप करें, जहां तो कोसे भगवान की वक्ति में लिए नहने के अवस्य कोसे करें अगर आपको किसी भी प्रकार का सवाल है तो आप हमें पूछें